सासे रोक देने वाले मकाबले में श्रिलंका ने घजब का खेल दिखाते हुए बांगलादेश को दो विकिट से हराया आखरी दो ओरों में ऐसीता फनांडो द्वारा खेली गई तीन गेनों में दस रोनों की नबात पारी श्रिलंका के लिए वर्दान साबित हुई टीम की ओर से कुशल मेंडिस ने 37 गेनों में सरवादिक साथन बनाए वही मुश्किल समय पर आई कप्तान दाशुन सननका की 45 रहों की पारी ने श्रिलंका को टूडल के करीब पहुचाया तो फनांडो ने आखरी ओवर में चौक का जड़का टीम की सूपर फोर में जगा पक्की कर दी युए की धरती पर ये अफ़ तक का सबसे बड़ा सफलता पूरवक्ट चेज है इसे पैले टॉस गवागर बैटिंग करने उतरी वांगदेशी शुरुआत अच्छी नहीं रही और शब्बीर पाच रमरा कर चलते बने इसके बाद महनी हैसन मिराज ने 26 गेंदों में 38 रन जड़े और कप्तान शाकीब के साथ मिलकर दूसरे विगेट के रिए 49 रन जोड़े शाकीब 24 रन बना कर आउट हुए मुश्वक्यूर रहीम भी सस्ते में पविलियन लोटे रहीम के आउट होने के बाद आफिफ हुसेन ने तावर्थोड बल्लेबाजी करते हुए 22 गेंदों में 49 रन कूटे जबकि महमुदुल्दा ने 27 रन जड़े आखरी और मुसादिक हुसेन द्वारा खेली गई 9 गेंदों में 24 रनों की तवानी पारी के दम पर बांगलादेश स्कूर बोट पर 7 विगट खोकर 183 रन लगाने में सफल रही इसहार के साथ ही बांगलादेश एशियकप 2022 से बाहर भी हो गई है